होली पर छूना भी मत ये वाला रंग, गंवा बैठेंगे आंख। कैंसर का भी खतरा अक्सर ऐसा देखा जाता है कि बहुत से लोग होली के बाद त्वचा की समस्या, सांस नली में संक्रमण, कंजंक्टिवाइटिस, आंखों का संक्रमण, कॉर्नियल एब्रेशन, आई डैमेज जैसी समस्याओं की शिकायत करते हैं। होली के रंगों के दुष्प्रभाव। होली रंगों का खूबसूरत त्योहार है, लेकिन इसमें इस्तेमाल होने वाले केमिकल वाले रंग सेहत के लिए खतरा बन सकते हैं। एनसीबी की रिपोर्ट के अनुसार आजकल रंगों में lead oxide, chromium iodide, copper sulphate, mercury sulphite और एल्यूमिनियम ब्रोमाइड जैसे हानिकारक रसायन इस्तेमाल किए जाते हैं। ये केमिकल त्वचा की समस्या, आंखों की तकलीफ और सांस लेने में दिक्कत जैसी कई स्वास्थ्य समस्याएं पैदा कर सकते हैं। त्वचा में जलन और एलर्जी। केमिकल वाले रंग त्वचा में जलन, लालिमा, खुजली और जलन पैदा कर सकते हैं। संवेदनशील त्वचा वाले लोगों को इन समस्याओं का ज्यादा खतरा होता है। आंखों की समस्याएं। आंखों में जाने पर केमिकल वाले रंग आंखों में जलन, लालिमा, पानी आना और यहां तक कि अस्थायी रूप से अंधापन भी पैदा कर सकते हैं। कैंसर। होली के रंगों में इस्तेमाल होने वाले कुछ रसायन जैसे लेड और क्रोमियम कार्सिनोजेनिक होते हैं और लंबे समय तक संपर्क में रहने से कैंसर का खतरा बढ़ा सकते हैं। गर्भवती महिलाओं पर होली के रंगों का असर। हार्मोनल परिवर्तन के कारण गर्भवती महिलाओं को आंखों में जलन की समस्या ज्यादा हो सकती है, क्योंकि इससे उनकी आंखें अधिक संवेदनशील हो जाती हैं। सांस लेने में दिक्कत। होली के जश्न के दौरान केमिकल रंगों के महीन कण हवा में मिल सकते हैं, जिससे खांसी, छींक आना, सांस लेने में तकलीफ और अस्थमा जैसी बीमारियों का बढ़ना जैसी श्वसन संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। जहरीला प्रभाव। कई केमिकल वाले रंगों में लेड, पारा, क्रोमियम और अमोनिया जैसे जहरीले पदार्थ होते हैं, जो त्वचा के माध्यम से अवशोषित हो सकते हैं और गंभीर स्वास्थ्य जोखिम पैदा कर सकते हैं।